हेलो दोस्तों, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने मोबाइल से जीमेल का पासवर्ड चेंज कर सकते हो How to change जीमेल पासवर्ड on मोबाइल फोन तो भीना टाइम वेस किये शुरू करते है सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पे जीमेल अप्लिकेशन ओपन करना है जीमेल अप्लिकेशन ओपन होने के बाद टॉप लेफ कॉर्णर पे आपको थ्री लाइन्स दिखाए देगी जो हमबरगर मेन्यू है उस पे आपको टैप करना है फिर नीचे स्क्रोल कीजिए और वहाँ पे आपको सेटिंग्स ओप्शन दिखेगा उस पे टैप कीजिए जहां सेटिंग्स में आपको वो सारे email address दिखेंगे जिने आपने आपके mobile पे configure किया हुआ है तो आपको उस email address पे टैप करना है जिसका password आपको चेंज करना है तो चलिए मैं एक email address पे टैप कर लेता हूँ जिसका password मुझे चेंज करना है इस screen पे आपको manage your google account पे टैप करना है यहां आपको कई सरे टैप दिखेंगे जैसे home, personal info, data and personalization, security, people and sharing, payments and subscriptions तो आपको यहां पे security टैप पे टैप करना है security टैप के अंदर signing in to google में आपको password का option दिखेगा और यहां पे आपने last time आपका password कब चेंज किया है उसकी date भी दिखेगी तो आपको password पे टैप करना है अगरे screen पे आपको आपका current password एंटर करना है password एंटर करने के बाद next पे टैप किजिए अगले screen पे आपको दो fields दिखेंगी एक new password की और confirm new password की तो new password field के अंदर आपको आपका नया password set करना है तो यहां new password field के अंदर new password को एंटर कर दिजिए वही password आपको confirm new password में भी एंटर करना है password एंटर करने के बाद आपको change password पे टैप करना है और आप message देख सकते हो password change successfully तो आपका जो password है वो अभी change हो चुका है यहां पे एक चीज़ आपको note करनी है कि जैसे google की सारी services जैसे google docs, google drive, आपका youtube account और gmail इन सब का password भी अभी change हो चुका है तो अगर आपको यह services access करनी है तो आपको नए password का use करना होगा तो इस तरीके से आप आपके mobile पे gmail का password change कर सकते हो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो like कीजिए आपके दोस्तों के साथ share कीजिए और अगर चैनल पे नए हो तो please subscribe कीजिए thanks for watching और मिलते हैं अगले वीडियो में